नमस्कार, मैं संतोष देव गिरी AIPPA मिर्जापुर से, जो एक प्रगतिशील राजनीति की बात करता है, प्रगतिशील समाज की बात करता है, प्रगतिशील मंच मुहैया कराता है। आज हम अपने इसी मंच पर मिर्जापुर जनपद के एक ऐसे युवा क्रांतिकारी समाज सेवी व्यापारी नेता चिंतक शैलेंद्र अग्रहरी जी से रूबरू करा रहे हैं, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। विभिन्न व्यापारिक संगठनों से लेकर समाजसेवी संगठनों से नाता रखने वाले शैलेंद्र अग्रहरी अखिल भारतीय वैश्य महासम्मेलन के प्रदेश महामंत्री हैं। साथ ही भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के राष्ट्रीय कार्य समिति सदस्य भी हैं। आपके मधुर और परस्पर संबंध कई अच्छे लीडरों से भी हैं। आप समाज सेवा के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। आपकी माताजी पूर्व वहाँ की रह चुकी हैं। मिर्जापुर नगर के जन जन की जुबान पर आप छाए रहते हैं। प्रदेश के कई जनपदों में भी आपके अक्सर कार्यक्रम हुआ करते हैं। व्यापारी आंदोलन से लेकर उनके हक अधिकारों की आप लड़ाई लड़ते आए हैं। आइए हम ऐसे ही युवा तेज तर्रार क्रांतिकारी नेता शैलेंद्र अग्रहरी जी से रूबरू होते हैं और उन्हीं के मुखार बिंदुओं से आज के राजनीतिक परिदेश परिदृश्य पर, खास करके प्रगतिशील राजनीति पर खुलकर हम चर्चा करते हैं।
धन्यवाद संतोष जी। सबसे पहले मैं AIPPA के सभी साथियों को बधाई देना चाहता हूँ कि उनके इस प्रयास ने एक नई मुहिम जो छेड़ी है यह सफल हो। मैं इसके प्रति शुभकामनाएं देता हूं और अपनी ओर से बधाई प्रेषित करता हूं कि आप जिस लक्ष्य को लेकर निकले हैं उसमें सफलता प्राप्त करें।
शैलेंद्र जी, देश में राजनीति का जो तरीका प्रचलन में है उससे आप संतुष्ट हैं? संतुष्ट नहीं है तो आखिरकार क्यों, और बदलाव होना चाहिए तो आखिरकार क्या और कैसे होना चाहिए?
देखिए, देश में राजनीति के तरीके में लगातार हर दशक दर दशक बदलाव हो रहा है। हमने इस देश में सुचिता की राजनीति देखी है, हमने इस देश में लोकतंत्र को मानने की राजनीति देखी है, लेकिन लगातार मैं यह व्यक्तिगत तौर पे महसूस कर रहा हूँ कि इसमें गिरावट आई है। समय दर समय आज जो नए उभार हैं नेताओं के, वो उस परिपाटी को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं जो परिपाटी इस देश के नेतृत्व ने अभी तक दिखलाई है। तो लेकिन वो जो परिपाटी रही है वही इस देश के लिए सार्थक रही है। लोकतंत्र का जिंदा होना और सुचिता की परिपाटी चलना बेहद ज़रूरी है, यह मैं मानता हूँ।
शिक्षा, स्वास्थ्य, जीवन के सर्वांगीण विकास के दूसरे मुद्दे कैसे राजनीति का हिस्सा बनेंगे, क्या उपाय है?
देखिए, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, ये जो मूलभूत ज़रूरतें हैं वह इस देश के हर नागरिक को मिलनी चाहिए। यह हमारा मानना है, चाहे हम सामाजिक क्षेत्र में काम करते हो या किसी अन्य अन्य क्षेत्रों में। यह सबका पहला लक्ष्य और पहली बात होती है कि देश में ये मूलभूत ज़रूरतें पूरी होनी चाहिए। शिक्षा की जहाँ तक बात करें, शिक्षा को प्राथमिकता के आधार पर सरकार को बजट बढ़ाने चाहिए। शिक्षा पर किस तरीके से नए आधुनिक शिक्षा शिक्षा की क्रांति को हम उस पर जोड़ सके। शिक्षा नीति के साथ बहुत भटकाव नहीं होना चाहिए। शिक्षा नीति के साथ जो खिलवाड़ अभी हाल ही में किया गया, वैसे खिलवाड़ नहीं होने चाहिए। शिक्षा नीति को सरल, शिक्षा नीति को हर व्यक्ति तक पहुंच और सस्ती शिक्षा व्यवस्था होनी चाहिए जिससे हर व्यक्ति उसको कैचअप कर सके। दूसरी बात, स्वास्थ्य की बात आपने की। स्वास्थ्य बहुत ही महत्वपूर्ण और संवेदनशील मुद्दा है। स्वास्थ्य की ज़रूरत की जहाँ तक बात है, इस पर सबका अपना एक अधिकार है। स्वास्थ्य पर हर नागरिक का अधिकार होना चाहिए और सरकारों को स्वास्थ्य बजट को भी विशेष तौर से देना चाहिए। मैं मानता हूँ कि मैं व्यापारियों की बात आपसे कर लूँ कि जो आयकर दाता हैं, जो सरकार को किन्हीं न किन्हीं माध्यमों से कर देते हैं, किन्हीं भी प्रकार से, उन सभी का विशेष ध्यान रखना चाहिए और उनके लिए भी विशेष नीति तैयार करनी चाहिए। साथ ही साथ जो गरीब व्यक्ति है, जो अंत्योदय से जुड़ा व्यक्ति है, उसके लिए निःशुल्क स्वास्थ्य की व्यवस्था प्रत्येक अस्पतालों में होनी चाहिए। ये जो प्राइवेट अस्पतालों का कल्चर है, जो व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें व्यवसाय करने की इतनी खुली छूट नहीं मिलनी चाहिए। सरकार को इस पर एक गहरी नीति बनाने की आवश्यकता है।
शैलेंद्र, हम राजनीतिक दल खुद को लोकतांत्रिक कहते हैं, क्या वास्तव में दल लोकतांत्रिक हैं?
बड़ा अच्छा सवाल आपका है। देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकता कि कोई दल लोकतांत्रिक नहीं है। सभी दल लोकतांत्रिक हैं, लोकतंत्र की भावनाओं में काम कर रहे हैं। लोकतंत्र में जो संविधान ने लिखा है उस परिपाटी पर चलते आ रहे हैं। भाई, चुनाव होता है, लोग मत देते हैं और लोग चयनित होकर सदनों में पहुंचते हैं। तो ये एक व्यवस्था, एक प्रक्रिया, उसका सभी राजनीतिक दल पालन कर रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि लोकतांत्रिक नियमों का पालन दल नहीं कर रहे हैं। हाँ, उनके आंतरिक लोकतंत्रों में गिरावट हो सकती है, उनके आंतरिक लोकतंत्रों में सुधार की आवश्यकता हो सकती है। यह राजनीतिक दलों को खुद सोचना चाहिए।
आप छात्र राजनीति से जुड़े होने के साथ साथ देश और प्रदेश की राजनीति के भी अहम हिस्सेदार रहे हैं। आपके कई केंद्रीय एवं प्रदेश स्तरीय मंत्रियों से भी अच्छे मधुर संबंध रहे हैं। आपकी कार्यकुशलता को देखते हुए आप कई आंदोलनों को धार देने के साथ साथ उसमें विजय भी प्राप्त किया है, लेकिन आखिरकार क्या कारण है कि आप इतनी पहुंच और ऊंचाइयों के बाद भी एक साधारण युवा नेता की भांति जीवन व्यतीत कर रहे हैं?
<laughs> आ, बड़ा रोमांचकारी सवाल भी है ये भी। आ, संतोष जी देखिए, राजनीति एक अलग पहलू है और सामाजिक क्षेत्र में काम करना एक अलग पहलू है। ज़रूर मेरे जुड़ाव है, मैं इसमें कोई रहा नहीं है, मेरे जुड़ाव आज भी हैं। चूँकि मैं लोगों के लिए लड़ता हूँ, ज़रूरत पड़ने पर हमें मंत्रियों से मुलाकात करनी होती है, आवश्यकता पड़ने पर और उच्चाधिकारियों से मिलना पड़ता है, उनसे संबंध बनाने पड़ते हैं, लोग वहाँ तक पहुँचना पड़ता है, अपनी बात मजबूती से रखना पड़ता है। चूँकि मैं संवेदनाओं के साथ और ठोस रूप से अपनी बात रखता हूँ लोगों के लिए, इसलिए वहाँ तवज्जो भी मिलता है। मैं इसका सम्मान करता हूँ कि लोग सम्मान करते हैं, यह कोई वैसी बात नहीं है, लेकिन अगर आप समाज में काम करेंगे तो आपको सम्मान मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये लगातार हम महसूस कर रहे हैं।
क्या युवाओं को नेतृत्व देना राजनीति बदलने के लिए काफ़ी है या युवाओं को समाज की दृष्टि से लैस करना ज़्यादा जरूरी है?
देखिए, सामाजिक प्रशिक्षण की आवश्यकता तो नौजवानों को ज़रूरी है। मैं ये मानता हूँ कि नौजवानों को राजनीति में आना चाहिए, बदलाव करना है तो नौजवानों को सामने आना पड़ेगा। और ये तमाम दल युवाओं को महत्व दे भी रहे हैं, मुझे लगता है कि और ज़्यादा महत्व देने की आवश्यकता है। और नौजवान यदि प्रशिक्षित होकर राजनीति में आएगा तो मुझे लगता है कि इस देश को सुधारने में उसका एक अहम योगदान होगा। प्रशिक्षण की आवश्यकता है जो सामाजिक आंदोलनों से ही मिल पाती है और सामाजिक क्षेत्र में काम करने से ही मिल पाती है, इसलिए हमें उसमें लगना चाहिए।
शिक्षा, स्वास्थ्य, जीवन के सर्वांगीण विकास के दूसरे मुद्दे कैसे राजनीति का हिस्सा बनेंगे, क्या उपाय हो सकते हैं?
शिक्षा स्वास्थ्य तो बेहद ज़रूरी है, मैंने पहले ही कहा अपने जवाब में। दूसरे मुद्दे भी अहम हैं, दूसरे मुद्दे भी अहम हैं। समाज में बहुत से मुद्दे हैं, हमें समाज को भी सुधारने की आवश्यकता है। जब समाज को हम सुधार कर सामने लाते हैं तो देश स्वतः सुधरता है। हम यदि समाज में सजग प्रहरी की भांति, सामाजिक प्रहरी की भांति काम करते हैं तो राजनीतिक क्षेत्र में भी हमें सामाजिक जीवन का जो अनुभव है उसका महत्वपूर्ण योगदान करने की ज़रूरत जब होती है तो हम करते हैं। तो मुझे लगता है कि जो अन्य मुद्दे हैं वो अहम भी हैं। हमारे सामने नौजवानों के सामने रोजगार का मुद्दा है, व्यापारियों के सामने व्यापार की कठिनाइयों का मुद्दा है, व्यापारिक नीतियों का मुद्दा है। इस तरीके से महिलाओं के सामने भी तमाम मुद्दे हैं, महिला सुरक्षा का मुद्दा है, व्यापारियों को भी सुरक्षा का मुद्दा है। ऐसे कई मुद्दे हैं जिस पर सरकारों को सोचना चाहिए और हमें भी उस पर जो आंदोलन की आवश्यकता हो वो चलानी चाहिए।
अक्सर चुनाव के दौरान देखा जाता है कि स्थानीय मुद्दों की बात तो बड़े जोर शोर से होती है, लेकिन जब चुनाव करीब आता है तो स्थानीय मुद्दे गायब हो जाते हैं। आखिरकार ऐसा क्यों होता है?
बिल्कुल बात आपकी सही है।
जो बड़े चुनाव होते हैं, मैं स्थानीय निकाय के चुनाव की चर्चा नहीं कर रहा हूँ, पंचायती चुनाव की चर्चा नहीं कर रहा हूँ। जो बड़े चुनाव हैं, आम चुनाव हैं, विधानसभा के चुनाव हों या लोकसभा के चुनाव हों, वहाँ से ये महत्वपूर्ण मुद्दे जो स्थानीय मुद्दे होते हैं वो धीरे धीरे बैठने लगते हैं, खिसकने लगते हैं। शुरू शुरू में तो ज्वलंत रूप में उनका रहता है, लेकिन बाद में ज्यों ज्यों चुनाव अपनी चरम पर आता है, स्थानीय मुद्दे हवा में चले जाते हैं, जबकि स्थानीय मुद्दों पर बात करनी चाहिए। जो बड़े नेता आते हैं, जिन भी राजनीतिक दलों से आते हैं, उन्हें स्थानीय मुद्दों को तवज्जो देना चाहिए, क्योंकि हम अपना जनप्रतिनिधि चुने और वो जनप्रतिनिधि चुनकर सदन में जाए और वो प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री चुने, यह संवैधानिक व्यवस्था है। तो हमें अपने जनप्रतिनिधि को चुनते वक्त स्थानीय मुद्दों के आधार पर भी उन्हें टारगेट देना चाहिए और उन टारगेट को उन्होंने कितना अचीव किया इस पर चर्चा करनी चाहिए।
असंतुष्ट होकर वोट देना और सपने पूरे हो, इसके लिए वोट देना दोनों स्थितियाँ होती हैं। जनता सरकार बदल देती है लेकिन सपने पूरे नहीं हो पाते, क्या करे जनता?
देखिए, असंतुष्ट होकर वोट देना ये तो अपनी चॉइस है। बहुत से लोग संतुष्ट होते हैं, बहुत से लोग कार्यों से असंतुष्ट होते हैं। वोट देना अपना अधिकार है। कौन किसको वोट देगा, कब देगा, कैसे देगा, जो तरीके चुनाव आयोग ने बनाए उन तरीकों के आधार पर वो कब वोट डालने जाएगा, किसको देगा, ये उसके अपने पक्ष का फैसला है। तो मुझे लगता है कि असंतुष्ट होकर भी वोट देना चाहिए। वोट का अधिकार हमें मिला है इस देश में और हमें उसका पूरा पालन करना चाहिए। शत प्रतिशत वोटिंग होनी चाहिए। मैं इसका भी आ, समर्थन करता हूँ कि शत प्रतिशत वोटिंग होनी चाहिए। किन्हीं भी दशा में हमें वोट डालना चाहिए, जिससे हम देश के इस बदलाव में, सरकार ही देश का बदलाव है, सरकार ही चीज़ों को बदल सकती है, तो हमें सरकार अपनी पसंद की चुननी चाहिए। जो भी सरकार आपको पसंद है, जो भी लोग पसंद है, जो भी कैंडिडेट पसंद है, उसे आपको मत करना चाहिए। और अब तो ऑप्शन नोटा का भी है, आपको नहीं पसंद है उस सूची में कोई कोई दल नहीं पसंद है कोई सूची में, तो अब तो चुनाव आयोग ने नोटा का भी ऑप्शन दिया, आप नोटा को भी चुन सकते हैं। ये आपकी अपनी चॉइस है।
शैलेंद्र जी, AIPPA की इस अभियान को आगे बढ़ाने के लिए आपका कुछ सुझाव या मार्गदर्शन?
बिल्कुल, AIPPA ने जो ये पहल की है लोगों से बातचीत करने की, उनसे सुझाव इकट्ठा करने की, मैं इसका स्वागत करता हूँ। और मुझे लगता है कि आपको समाज के हर वर्ग, हर क्षेत्र में लोगों से बात करनी चाहिए। आपको नौजवानों के बीच में भी बातचीत करनी चाहिए, महिलाओं के बीच में भी बातचीत करनी चाहिए, जिससे तमाम प्रकार के सुझाव निकल के आए, हर वर्ग के सुझाव निकल के आए। और मुझे लगता है कि ऐसा करने पर आपको भी नई चीज़ों का जो आप ढूंढ रहे हैं वो मिलने की संभावनाएं बढ़ेंगी।
धन्यवाद शैलेंद्र जी, जो आपने हमारे इस मंच AIPPA को आप अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए मैं आप AIPPA की तरफ से आपका धन्यवाद प्रकट करता हूँ।
बहुत धन्यवाद, नमस्कार।